Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज 26 अप्रैल 2022 है, तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। हमारा first article digital services act के बारे में है। यूरोपियन पार्लियामेंट और यूरोपियन यूनियन जो उनके मेंबर स्टेट्स हैं, इन सभी लोगों ने अनाउंस किया है कि वो एक पॉलिटिकल एग्रीमेंट पे पहुंच गए हैं, जहां पर अब वो एक डीएसए तैयार कर रहे हैं, digital services act. DSA basically क्या है? ये कुछ रूल्स हैं जो डिजिटल सर्विसेज प्रोवाइड करने वाले इंटरमीडियरीज के ऊपर कुछ ऑब्लिगेशंस क्रिएट करेंगे ताकि वो ज़्यादा अकाउंटेबल रहें जिन्हें वो अपनी सर्विसेज दे रहे हैं। ये सभी ईयू यूजर्स के ऊपर एप्लीकेबल होगा, चाहे वो किसी भी देश में हो, अगर वो ईयू का हिस्सा है तो। ये जो पूरा एक्ट है, ये ईयू का जो डिजिटल मार्केट एक्ट है उसके साथ जुड़कर कार्य करेगा। ये जो एक्ट है ये सभी बड़ी कैटेगरी के ऑनलाइन सर्विसेज पर एप्लीकेबल होगा, जिसमें सिंपल वेबसाइट से लेकर इंटरनेट इंफ्रास्ट्रक्चर सर्विसेज और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स भी शामिल होंगे। मतलब सिंपल वेबसाइट से लेकर जो कॉम्प्लेक्स डिजिटल सर्विसेज हैं वो भी इसका हिस्सा बन जाएंगी। कोई भी ऐसी सर्विस जिसमें 45 मिलियन मंथली एक्टिव यूजर्स शामिल हैं और वो ईयू, ईयू के एम्बिट में पड़ता है, उसे इस डिजिटल सर्विसेज एक्ट का पालन करना होगा। क्या है बेसिक प्रोविजन? पहला तो इलीगल कंटेंट के रिमूवल को लेकर प्रावधान है। अगर कोई भी ऐसा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है या फिर कोई भी डिजिटल सर्विस प्रोवाइड करने वाले इंटरमीडियरीज हैं, वहां पर कोई इलीगल कंटेंट है जो लोगों के हितों में नहीं है, तो उसका तेजी से रिमूवल होना चाहिए। जैसे ही पता चले कि वो कंटेंट इलीगल है या हार्मफुल है, आप उसे हटाइए, इंस्टेंटली हटाइए। कई सारे रिसर्चर्स को डेटा चाहिए होता है, वो इंडिपेंडेंट रिसर्चर्स होते हैं, तो इन सभी प्लेटफॉर्म्स पर ये डेटा पब्लिक फॉर्म में अवेलेबल हो ताकि वो उसका इस्तेमाल करके फर्दर रिसर्च कर सकें। डार्क पैटर्न या मिसलीडिंग इंटरफेसेस, कई बार कुछ ऐसी वेबसाइट्स एंड इंटरफेस होते हैं जो व्यक्ति को कुछ ओरिजिनल वेबसाइट या इंटरफेस जैसे दिखते हैं। जब व्यक्ति उन्हें एक्सेस करता है तो उसका डेटा चोरी हो जाता है और उसमें कुछ ऐसे प्रावधान होते हैं जिनसे वो एग्री करना तो नहीं चाहता, बट हिडन फॉर्म में वो उससे उसका जो कंसेंसस है वो ले लेते हैं और फिर उसका डेटा चुरा लेते हैं। इस प्रकार के सभी इंटरफेस को ये डिजिटल सर्विस प्रोवाइडर हटाएं, ये उनकी जिम्मेदारी होगी। इसमें क्राइसिस मैकेनिज्म क्लॉज है जिसे रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट को संज्ञान में लेकर तैयार किया गया है। ये board of national digital service coordinators के रिकमेंडेशन के बेसिस पे एक्टिवेट होगा, जिसके बेसिस पे इस बात को एनालाइज किया जाएगा कि जब क्राइसिस की सिचुएशन अराइज होती है, जैसे कि रशिया यूक्रेन का कॉन्फ्लिक्ट या वॉर, उस ड्यूरेशन में ये डिजिटल सर्विस प्रोवाइडर्स किस प्रकार से प्रभावित होते हैं। यहाँ पे माइनर्स को भी प्रोटेक्ट करने के प्रावधान किए गए हैं।
टारगेटेड एडवर्टाइजिंग को बैन किया गया है। जो माइनर्स होते हैं उनको ज़्यादा पता होता नहीं है, तो पर्सनल डेटा की एक्सेस कई सारी वेबसाइट्स उनसे ले लेती हैं और फिर उन्हें टारगेट किया जाता है, मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट्स दिखाए जाते हैं। इस प्रकार की चीज़ों को रोका जाएगा। फर्दर बात है लायबिलिटी की। अगर कोई इलीगल एक्टिविटी किसी डिजिटल प्लेटफॉर्म पे हो रही है तो कौन रिस्पॉन्सिबल है? वो डिजिटल प्लेटफॉर्म या फिर वो व्यक्ति जो उन एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है। यहाँ पे ये सारी जिम्मेदारी यूज़र पे ही डाली गई है। मतलब जो डिजिटल सर्विस प्रोवाइडर है वो यूज़र के द्वारा किए गए किसी अनलॉफुल बिहेवियर के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। मतलब अभी जो डिजिटल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं ये सेफ रहेंगे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर ऐसा हुआ कि किसी इलीगल एक्ट के बारे में जो डिजिटल सर्विस प्रोवाइडर है वो अवेयर है लेकिन उसे फिर भी टाइमली उसने रिमूव नहीं किया, तो फिर जिम्मेदारी उसके ऊपर जाएगी। ये सारी बातें डिजिटल सर्विस एक्ट के बारे में। हमारा next article anti defection law के बारे में है। वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू जी ने अभी हाल ही में ये कहा कि अब समय आ चुका है कि जो भी loop holes anti defection law में हैं हम उन्हें रिमूव करें, और इसी पर्सपेक्टिव से एंटी डिफेक्शन लॉ न्यूज में आया। एंटी डिफेक्शन लॉ के प्रावधान हमारे संविधान के दसवें शेड्यूल में यानी कि अनुसूची में किए गए हैं। ये स्पेसिफाई करता है कि अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी का जो लेजिस्लेचर लेजिस्लेटर है जो वहां से चुना गया है वो कौन सी ऐसी एक्टिविटीज करेगा कि उसे एंटी डिफेक्शन लॉ फेस करना पड़ेगा और उसकी जो सदस्यता है सदन की वो रद्द कर दी जाएगी। इसे 1985 में फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से हमारे संविधान का हिस्सा बनाया गया, यानी कि एंटी डिफेक्शन लॉ। इसके पहले होता यही था कि एक व्यक्ति किसी पॉलिटिकल पार्टी के टिकट से इलेक्शन जीतता था और बाद में वो किसी अन्य पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लेता था, तो एक प्रकार का डिफेक्शन होता था। इससे पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी क्रिएट होती थी। इसे आया राम गया राम का एक कॉन्सेप्ट भी कहा जाता है। तो इसे रोकने के लिए एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया। अगर कोई व्यक्ति, ये पर्सन ए, किसी पार्टी के टिकट से इलेक्शन जीतते हैं और उसके बाद किसी अन्य पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं, तो जो इनकी सदन की सदस्यता है, लोकसभा या राज्यसभा के वो मेंबर हैं या फिर लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर हैं, उनकी उस सदस्यता को रद्द कर दिया जाएगा। यहां पर देखिए फर्दर सिचुएशन बताई गई है कि एक इंडिपेंडेंट एमएलए अगर किसी पार्टी को ज्वाइन करता है तो क्या प्रावधान होगा। अभी वो समझ में आ जाएगा डिस्क्वालिफिकेशन के ग्राउंड्स में। डिस्क्वालिफिकेशन का पहला ग्राउंड तो ये है कि अगर कोई भी मेंबर वॉलंटरली पार्टी की मेंबरशिप को गिव अप कर देता है, छोड़ देता है, तो वो उस पार्टी के टिकट से जो पद पा चुका है, जिसे वो जीता है, वो रद्द हो जाएगा। दूसरा ये है कि वो पार्टी कह रही है कि वोट करो, उसने नहीं किया, बोला मत करो, उसने कर दिया। ऐसे केस में अगर वो पार्टी विप के आदेशों का पालन नहीं करता है तो फिर उसे उसके पद से हटा दिया जाएगा। एक प्रावधान ये भी हो सकता है कि विद इन फिफ्टीन डेज पार्टी उसे माफ कर दे। अगर कोई इंडिपेंडेंटली इलेक्टेड मेंबर किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर ले, आपको किसी पार्टी का टिकट नहीं मिला, आपने इंडिपेंडेंट मतलब खुद को कंटेस्ट किया और लोगों ने आपको वोट किया क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था कि कोई पार्टी उनके लिए सही नहीं है, आप एक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के रूप में ज़्यादा बेहतर हैं, और फिर जीतने के बाद आपने किसी पार्टी को ज्वाइन कर लिया, तो कायदे से तो आपने लोगों को धोखा दिया। सिमिलरली अगर ऐसा किया जाता है तो उस व्यक्ति की सदस्यता को रद्द कर दिया जाएगा। अगर कोई nominated member within six month चाहे तो पार्टी ज्वाइन कर सकता है, लेकिन छह महीनों के बाद अगर वो पार्टी ज्वाइन करते हैं तो उनकी सदस्यता भी समाप्त कर दी जाती है, जो भी उनका पद है। अब यहां पर देखिए कुछ एक्सेप्शंस हैं। अगर किसी पार्टी के दो तिहाई सदस्य किसी अन्य पार्टी में जुड़ना चाहते हैं, मतलब कि सौ मेंबर्स हैं और छियासठ लोग चाहते हैं कि वो किसी दूसरी पार्टी में मर्ज कर जाएं, तो कायदे से तो पूरी पार्टी ही चली गई ना, तो वहां पे एंटी डिफेक्शन लॉ एप्लीकेबल नहीं होता। दूसरा यह है कि प्रिसाइडिंग ऑफिसर, जैसे लोकसभा के स्पीकर हैं, वो किसी पार्टी के होंगे, स्पीकर के पद पे जाने के बाद वो चाहें तो अपनी पार्टी की मेंबरशिप छोड़ सकते हैं, उनका पद समाप्त नहीं होगा, और जो स्पीकर का पद है उसकी खत्म हो जाने के बाद वो वापस से अपनी पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर डिस्क्वालिफिकेशन का मामला नहीं आएगा क्योंकि स्पीकर के पद को न्यूट्रल माना जाता है। इस मामले में कौन अथॉरिटी होती है? एंटी डिफेक्शन लॉ डिसाइड करने की अथॉरिटी लेजिस्लेचर के प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास होती है। कोई टाइम फ्रेम स्पेसिफाइड नहीं है कितने टाइम में उन्हें ये डिसाइड करना होगा। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि उन्हें ये सारा मामला तीन महीने के भीतर डिसाइड कर लेना चाहिए कि उन्हें डिस्क्वालीफाई करना है कि नहीं। 2014 में देखिए प्रश्न आया था, बहुत ही साधारण सा प्रश्न था कि एंटी डिफेक्शन के प्रावधान हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से शेड्यूल में है, और सही जवाब था डी, टेंथ शेड्यूल। आगे बढ़ने से पहले जानकारी है यूपीएससी 2022 के कुछ इनिशिएटिव्स के बारे में। प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स 2022 के लिए चल रहा है, फर्दर सी सैट एक्सपर्ट प्रोग्राम भी चल रहा है, और लास्ट माइल लीप ये प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज है। ये 2022 के प्रोग्राम से अगर आप इन्हें अवेल करना चाहते हैं तो या तो video dot onlyias dot in पर जाकर इन्हें एक्सेस कर सकते हैं, या फिर इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, और या फिर यहाँ मेल कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, हमारा नेक्स्ट आर्टिकल फाकलैंड आइलैंड के बारे में है। Falkland island basically Argentina claim करता है, लेकिन है ब्रिटेन के पास, and that is the reason कि अर्जेंटीना और ब्रिटेन के बीच में इस मामले को लेकर अक्सर कॉन्फ्लिक्ट रहता है। फाकलैंड आइलैंड को लेकर जो अर्जेंटीना है वो India का समर्थन हासिल करने की कोशिश करता रहता है। रायसीना डायलॉग चल रहे हैं, तो जो अर्जेंटीना के रिप्रेजेंटेटिव हैं वो भी India में हैं और यूके के प्राइम मिनिस्टर तो रहे ही। फर्दर उन्होंने जो अर्जेंटीना के रिप्रेजेंटेटिव हैं उन्होंने कमीशन फॉर डायलॉग स्टैब्लिश करने की बात की, जहां पर फाकलैंड और India के रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे या पार्लियामेंट के मेंबर्स होंगे लोकसभा के, और इस मुद्दे पे बातचीत की जाएगी कि यूनाइटेड किंगडम को फाकलैंड आइलैंड क्यों अर्जेंटीना को दे देना चाहिए या उनका जो क्लेम है वो क्यों वैलिड है। हालांकि India के जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे उन्होंने इस कमीशन से दूरी बनाई, क्योंकि ऐसा करके हम यूनाइटेड किंगडम का कॉन्फ्लिक्ट नहीं लेना चाहेंगे, बिल्कुल नहीं लेना चाहेंगे। ये दो देशों के बीच का विवाद है, आखिर India इसमें क्यों जाएगा।
फॉकलैंड आइलैंड जो है एक ओवरसीज टेरिटरी है यूनाइटेड किंगडम की। कुल मिला के ये यूनाइटेड किंगडम के पास है, ये तो श्योर हो गया। ये अटलांटिक ओशन में साउथ वेस्ट में है। देखिए ये है साउथ अमेरिका, यहाँ पे है अर्जेंटीना और यहाँ पर फॉकलैंड आइलैंड है। इसके दो हिस्से हैं, एक है वेस्ट फॉकलैंड और दूसरा है ईस्ट फॉकलैंड। जो कैपिटल है that is Stanley, ये ईस्ट फॉकलैंड का हिस्सा है। तो यहाँ पर देखिए अर्जेंटीना है और यहाँ पर फॉकलैंड आइलैंड है और ये बहुत दूर से यूके कंट्रोल करता है, ब्रिटेन कंट्रोल करता है, ठीक है। तो जो फॉकलैंड आइलैंड है ये सदर्न और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में अर्थ के पड़ता है। इसे फॉकलैंड आइलैंड ब्रिटेन कहता है। इसे अर्जेंटीना के द्वारा माल्विनास आइलैंड के नाम से पुकारा जाता है। कैपिटल वही स्टैनले है और छोटे छोटे आइलैंड्स भी हैं जहाँ पे लोग रहते हैं। Air force, royal air force base भी है ब्रिटेन का यहाँ पे माउंट प्लीजेंट पे। बाकी दो हिस्से तो मैं आपको बता चुका हूँ। हमारा next article desert national park के बारे में है। एक ग्रीन एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट को F A O global environment facility के द्वारा तैयार किया गया है डेजर्ट नेशनल पार्क के लिए। इससे वहाँ की क्रिटिकल बायोडाइवर्सिटी और फॉरेस्ट लैंडस्केप को फायदा होगा उसके कंजर्वेशन में। बात करते हैं इस नेशनल पार्क के बारे में। ये सिचुएटेड है राजस्थान के जैसलमेर और बरमार रीजन में। ये थार डेजर्ट इकोसिस्टम का पार्ट है। राजस्थान का स्टेट बर्ड यानी कि great Indian bustard, state animal chinkara, state tree यानी कि खेजरी और स्टेट फ्लावर यानी कि रोहिडा आपको इस नेशनल पार्क में मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको spiny tail lizard, karat, sandfish prominently wild life family के मिल जाएंगे। कई सारी माइग्रेटरी रैप्टर्स मिलेंगे जैसे कि Himalayan and Eurasian griffon vultures, eastern imperial eagle और सेकर फाल्कन। हमें बहुत पुरानी एनिमल्स और प्लांट्स के फॉसिल्स भी यहाँ पे मिल जाते हैं डेजर्ट नेशनल पार्क में, जो 180 मिलियन साल पुराने तक हैं। 1980 में इसे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जगह मिली और 1992 में इसे नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया। अगला article United Nations Development Programme यानी कि यूएनडीपी के बारे में है। उन्होंने अभी एक हाल ही में एक ज्वाइंट स्टेटमेंट तैयार किया है जहां पर वो कोशिश कर रहे हैं कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उन्हें लोकलाइज किया जाए, लोकल लेवल तक इन्हें पूरा करने की कोशिश की जाए। बात करेंगे यूएनडीपी के बारे में। यह हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क सिटी में। 1965 में इसे बनाया गया था ताकि हम दुनिया में इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट कर सकें। यहाँ पे होते हैं एक्सपर्ट्स जो एडवाइस करते हैं, ट्रेन करते हैं और सपोर्ट देते हैं developing countries को, इवन जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं वहाँ पर भी, ताकि इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के साथ साथ हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की ओर आगे बढ़ सकें। टेक्निकल और इन्वेस्टमेंट कोऑपरेशन भी इनके द्वारा किया जाता है। ये पूरी बॉडी वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन पर रन करती है जो देश इन्हें कंट्रीब्यूट करते हैं, मेंबर नेशंस। यूएनडीपी को यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के रूप में भी कंसीडर किया जाता है। ये ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट भी रिलीज करते हैं। हमारा next article consumer expenditure survey के बारे में है। अभी ये होने वाला है। हर पाँच साल में ये सर्वे कंडक्ट किया जाता है। नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस की जिम्मेदारी है हर पाँच साल में, यानी कि क्विनक्विनियल पाँच साल पर यह सर्वे कंडक्ट होगा। पता किया जाता है कि हाउस होल्ड्स कैसे अपने पैसे खर्च कर रहे हैं अर्बन लेवल पे और रूरल लेवल पे। उनका पैसा पहले कब किस तरीके से खर्च होता था, अब कैसे खर्च हो रहा है। देखिए, खर्च करने के पैटर्न में लगातार चेंजेस होते हैं। जैसे आज आप अपने पैसे का एक बड़ा हिस्सा मोबाइल फ़ोन्स पे या फिर उसके रिचार्ज पे खर्च करते हैं, ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर सब्सक्रिप्शन लेने के लिए खर्च कर सकते हैं, पहले ये खर्चे डिफरेंट हुआ करते थे, पहले ये पैसे कहीं और खर्च होते थे। पहले लोग बेसिकली जो हिंदी मीडियम स्कूल्स थे उनमें ज़्यादा पैसे खर्च करते थे। अब पैटर्न चेंज हो रहा है, वो अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में भेज रहे हैं, तो एक्सपेंडिचर पैटर्न बदल रहा है ना। इन सभी पैटर्न्स को इवेलुएट किया जाता है इस प्रकार के सर्वे में। डेटा जो गैदर किया जाता है उसके माध्यम से हम एवरेज एक्सपेंडिचर फूड और नॉन फूड सर्विसेज पे कैसे हो रहा है खर्च, उसको हम इवेलुएट करते हैं और एक जनरल एस्टिमेट तैयार करते हैं हाउस होल्ड्स के monthly per capita consumer expenditure यानी कि एमपीसीई का। ये फायदेमंद होता है इस तरीके से कि इससे हम पॉवर्टी का लेवल इवेलुएट कर पाते हैं और हमें इकोनॉमिक इंडिकेटर्स के बारे में अच्छी जानकारी मिलती है कि आखिर लोग किस प्रकार से अपना जीवन जी रहे हैं। एनएसओ की बात करते हैं। गवर्नमेंट ने इसे दो बॉडीज को मर्ज करके तैयार किया था, national sample survey office NSSO और CSO central statistical office. NSO उसके बाद बना। तो जो एनएसओ है ये रंगराजन कमेटी की रिकमेंडेशन का भी आधार है। उन्होंने ऐसी एक बॉडी के बनाने की बात कही थी, हालांकि उन्होंने उसे नाम दिया था नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन, लेकिन बाद में जब ये बना तो इसे एनएसओ नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस नाम दे दिया गया। ये एक स्टैटिस्टिकल विंग है मॉस्पी की, यानी कि ministry of statistics and programme implementation की। बेसिकली इस प्रकार की बॉडीज बहुत ज़रूरी होती हैं क्योंकि ये देती हैं डेटा, उसी के बेसिस पे पॉलिसीज एंड प्रोग्राम तैयार किए जाते हैं। ये जो बॉडी है ये इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन को भी तैयार और रिलीज करती है और ये एनुअल सर्वे ऑफ इंडस्ट्रीज यानी कि एएसआई को भी तैयार करते हैं। लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड, दीनानाथ मंगेशकर जी लता मंगेशकर जी के पिता रहे, उन्हीं के नाम पर ये पूरा जो अवार्ड है वो नेम किया गया है। बेसिकली दीनानाथ मंगेशकर जी का एक ट्रस्ट है, वही इस अवार्ड को इंस्टीट्यूट कर रहा है। पहले जो रेसिपिएंट हैं इसके वो हमारे honourable prime minister Narendra Modi ji बने हैं। इसी साल में एक व्यक्ति को दिया जाएगा जिसने बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन किया हो अपने देश के लिए, लोगों के लिए और Society के लिए। तो नरेंद्र मोदी जी को इस बार इस अवार्ड के लिए चुना गया है। ये जो लीजेंडरी सिंगर रही लता मंगेशकर जी, उन्हीं की याद में इंस्टीट्यूट किया गया, जिन्होंने 2022 में 19 वर्ष की आयु में अपनी अंतिम सांस ली। लता मंगेशकर जी ने, जिन्हें नाइटिंगेल ऑफ India के नाम से भी पुकारा जाता था, उन्होंने 5000 से ज़्यादा गाने गाए हैं, जिनमें 1000 से ज़्यादा गाने तो हिंदी लैंग्वेज में हैं और 36 रीजनल फिल्म्स में भी उन्होंने गाने गाए हैं। उन्हें मिले हैं कई सारे अवार्ड्स, जैसे कि Dada Saheb Phalke award, Bharat Ratna daughter of nation award, 3 national film award, 15 Bengal film journalist association award, 4 Filmfare best female playback awards और बहुत सारे अवार्ड्स के नाम तो आप गिन ही नहीं पाओगे, इतने अवार्ड्स लता मंगेशकर जी को दिए गए हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल India के पहले कार्बन न्यूट्रल पंचायत के बारे में है। जम्मू कश्मीर में सांबा डिस्ट्रिक्ट में एक गांव है पल्ली विलेज, वो बन चुका है पहला भारत का कार्बन न्यूट्रल विलेज। जहां पे देखिए कार्बन न्यूट्रल होने का मतलब ये कतई नहीं होता कि कार्बन का एमिशन नहीं होगा, कार्बन का एमिशन तो होगा, लेकिन हम उसे कॉम्पनसेट करने के लिए उतना कार्बन या तो सिक्वेस्ट्रेट कर लेंगे या फिर ग्रीन एनर्जी का इस्तेमाल कर लेंगे। तो net zero carbon dioxide emission को अचीव करने के लिए हमें अलग अलग तरीके अपनाने होते हैं और यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर का ये गांव फुली पावर्ड है सोलर एनर्जी से, तो बन गया है कार्बन न्यूट्रल पंचायत, जहां पर एमिशन को एलिमिनेट करने की कोशिश की जा रही है। तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड रिलीजिंग प्रोसेसेस को हम कंट्रोल करते हैं जो ट्रांसपोर्टेशन, एनर्जी प्रोडक्शन, एग्रीकल्चर या इंडस्ट्री से निकलते हैं और कई सारे अन्य ग्रीन हाउस गैसेस जो सोर्स होते हैं कार्बन का, उन्हें भी रोकने की कोशिश की जाती है। जैसे कि हमने कहा कि नेट जीरो का मतलब ये कतई नहीं है कि हम एमिशन नहीं करेंगे, बल्कि हम एमिशन को काउंटर करने के लिए, उसे बैलेंस करने के लिए इनिशिएटिव्स लेंगे। इसमें कार्बन ऑफसेटिंग या एमिशन को रिड्यूस करना शामिल होता है।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल स्ट्रॉन्टियम के बारे में है। हाल ही में माइक्रोसॉफ्ट ने ये बोला कि उनके ऊपर हुआ था cyber attack Russian nation state hacking group के द्वारा, जिसका नाम है स्ट्रॉन्टियम। स्ट्रॉन्टियम बेसिकली रशिया का स्टेट हैकिंग ग्रुप माना जाता है। उन्होंने बहुत सारी जगहों पे रशिया के फेवर में हैकिंग्स वगैरह करी हुई हैं। वो अक्सर ईयू के ग्रुप्स को या फिर माइक्रोसॉफ्ट को या फिर जो यूक्रेनियन मीडिया हाउसेस हैं उनको हैक करते रहते हैं। और तालिबान के सपोर्ट में भी इन्होंने हैक किया बिकॉज रशिया तालिबान को सपोर्ट कर रहा था एट दैट टाइम. इनके कई सारे और नाम हैं जैसे कि Fancy Bear, SAR Team, Pawn Storm, Sofacy, Sednit, Advance Persistent Threat 28 यानी कि ए पी टी 28। ये काफ़ी एक्टिव और प्रोलिफिक साइबर एस्पियोनेज ग्रुप है। ये हैक करके डेटा चुराते हैं और ये 2000 के बाद से बहुत ही हाईली एक्टिव ग्रुप रहा है। ऐसा माना जाता है कि ये जी आर यू से जुड़ा हुआ है। G R U basically Russian arm forces का एक मेन मिलिट्री इंटेलिजेंट विंग है। हर मिलिट्री के पास अपनी एक इंटेलिजेंट विंग होती है, तो रशियन मिलिट्री के पास जो उनकी इंटेलिजेंट विंग है उसका नाम जी आर यू है। और ऐसा कहा जाता है कि स्ट्रॉन्टियम को जी आर यू ने ही स्टैब्लिश किया है रशिया के लिए एस्पियोनेज करने के लिए या फिर हैकिंग करने के लिए। ये कई सारे डाइवर्स मालवेयर और मैलिशियस टूल्स रिलीज करते हैं, जिसमें पास्ट में इस्तेमाल किए गए टूल्स रहे हैं एक्सटर्नल एस पी एल एम, गेमफिश या फिर जेब्रोसी, जिसका इस्तेमाल करके इन्होंने अपने टारगेट्स को अटैक किए हैं। रिविजन करेंगे, digital service act ASEAN countries से रिलेटेड है, गलत है, ये ईयू से रिलेटेड है। फर्दर एंटी डिफेक्शन लॉ, ये डिस्क्वालिफिकेशन एमपीज एंड एमएलएस का जो होता है इलेक्शन कमीशन डिसाइड करता है, गलत है, प्रिसाइडिंग ऑफिसर की जिम्मेदारी है। यूएनडीपी हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क सिटी में 1965 में बना, ये तो है सही। फाकलैंड आइलैंड ये है सदर्न मोस्ट पॉइंट जो साउथ अमेरिका है कि वहां पे, ये भी सही है। और पांचवा है all India household consumer expenditure survey, NSO करता है हर साल, गलत है, ये हर पांच साल पे होता है। तो ये सेशन यहाँ पे समाप्त होता है। PDF मिल जाएगा ONLYIAS के TELEGRAM Channel पे, इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी आप वहाँ पहुँच सकते हैं। तो फिर जाइए, जो भी PDF है उसे डाउनलोड करके रिविजन करना मत भूलिएगा। That's all for now, thank you very much.